अबादी में भी रहा फकत, तनहाई में भी बसर किया, जिसको अपना मान लिया, उसी के दिल में घर किया, कभी दुआ में मांगा उसे, कभी सदगे में सर किया, और खुदा से खुद लड़ी खुदी, मुहबत ने ये हशर किया के खुन खोले ना इतना, काटने को एक नस बाकी है, धड़कनों से रुह तक का दावा दे, जिन्दगी में ऐसा शक्स बाकी है, और तुमने बोल दिया ना, आगे नहीं प्योंगा, के तुमने बोल दिया ना, आगे नहीं प्योंगा, बस इस आखरी सिगरेट का आखरी कश बाकी है, ना ही अच्छे थे हम, ना ही बुरे बताए गए, ना ही गिंती खतम हुई, ना ही गुनहा गिनाए गए, के हम भटके भी तो भटके यार, घर की चार दिवारों में, ना ही काजल रुका कभी, ना ही बैट समझाए गए, उमीद यही थी तुम आओगे मुझे अपनाने नहीं अफसोस दिलाने कि उमीद यही थी तुम आओगे मुझे अपनाने नहीं अफसोस दिलाने मगर बड़े अफसोस से देनी तुम्हें एक सीख है तुम ही निभाओ किरदार वफा के हम तो बेवफा ही ठीक है फिर से कहानी के हर पन्ने को खोला जाएगा फिर से चुप रहकर सब बोला जाएगा और तोला जाएगा महबत को देखना इस दफा यादे कौन सा जहर भरेंगी और ताश की गड़ी से जोकर गायब है इस दफा राजा नहीं सब की चहती रानी मरेगी बड़ा रुलाया है मुझे इन लोगों ने के बड़ा रुलाया है मुझे इन लोगों ने मत कर इश्क बरबाद कर देगा क्या क्या समझाया था मुझे इन लोगों ने के भला किसको आईना पसंद नहीं मगर खुद को जोड़ने के लिए पहले आईना तोड़ना पड़ता है और लोग मीठा बोल कर रग पगड़ रहे हैं मैं कड़वा बोलती नहीं यार मुझे कड़वा बोलना पड़ता है शुक्तिया